हेलो वॉरियर्स, कैसे हैं आप लोग? कैसी चल रही है आप सब बच्चों की पढ़ाई? I hope अच्छी चल रही होगी। बच्चों क्वेश्चन नंबर 151 आज हम देखेंगे। 150 क्वेश्चन हम कर चुके हैं, तो तैयार हो जाइए आप लोग अपनी नोटबुक और पेन लेके। ये इडियम कितनी बार आ चुका देखो, an arm and a leg, और हमने इसको पढ़ा भी था कि अगर हमें किसी चीज़ को पाने के लिए उसकी कीमत एक हाथ एक पैर दे के चुकानी पड़े, जैसे युद्ध में क्या होता है, बहुत सारे सैनिकों की जान जाती है, किसी के हाथ चले जाते हैं, किसी के पैर चले जाते हैं, तो एक बहुत भारी कीमत हमें चुकानी पड़ती है। मीन्स वो बहुत महंगा है, है ना, तो मतलब a large amount of money, ठीक है, बहुत महंगा। To be lost and bewildered, bewildered का मतलब कंफ्यूज्ड होता है, है ना। कंफ्यूज्ड के लिए हमारे पास वर्ड्स फ्लेमॉक्स्ड है, कंफ्यूज्ड, फ्लेमॉक्स्ड, परप्लेक्स्ड, ठीक है, और बाकी बीम्यूज्ड, ये सब आपने पढ़े हुए हैं पहले। बीम्यूज्ड है, ठीक है, बैफल्ड है, कंफ्यूज होने के लिए। अच्छा, आपको कहीं पे दिखता है ना in a dilemma, at a loss, in a fix, इन सब का मीनिंग भी है कि अब आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, या फिर एट वंस विट्स एंड, इन सभी का मतलब क्या है कि अब आपको कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करना है। जैसे मान लीजिए आपने कहा अचानक जब मैंने वो खबर सुनी, I was at a loss, I was at a loss of words, मुझे समझ ही नहीं आया कि मुझे बोलना क्या है, है ना। मैंने खुद अपनी आंखों के सामने देखा कि मेरी ट्रेन जा रही है या मेरी फ्लाइट छूट गई है, I was in a fix, मैं कंफ्यूज था, I was in a dilemma, मुझे समझ ही नहीं आया। और at one's wits end, wit मतलब होती है हमारी बुद्धि, और बुद्धि का अंत हो गया, मतलब मुझे कुछ समझ नहीं आया कि मुझे क्या करना है। मतलब स्थिति कैसी थी, आप परेशानी में थे, तो परेशानी में होने के लिए भी तो हमारे पास कई सारे इडियम्स हैं। जैसे आप बोलें be in a tight corner, be in a tight corner, इसका मतलब क्या है भाई, to be in a trouble, है ना। ये सब बार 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 रिपीट होते हैं, इन्हें साथ साथ देखते हुए चलें आप। ओके बच्चों, एक नया वर्ड मैं आपको बता रही हूँ, डिसकम्बोब्यूलेटेड। डिसकम्बोब्यूलेटेड का मतलब भी कंफ्यूज होना ही होता है, डिसकम्बोब्यूलेटेड, ठीक है। अच्छा, आपको कहीं अगर दिखता है ना all Greek to me, all Greek to me, तो मतलब अब मैं आपको केवल रिलेट करवा रही हूँ, ठीक है। आप परेशान हो गए, you are in a trouble, you are completely confuse, you don't know what to do now, ठीक है। Means it is very difficult to comprehend. मान लो दो लोग बातें कर रहे हैं और वो लोग किसी, अ, गेम के बारे में, किसी स्पोर्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं जिसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है, मैं जानती नहीं हूँ उस गेम के बारे में, तो मैं सुन तो जरूर रही थी उनकी conversation, but it was all Greek to me, मतलब it was very difficult for me to comprehend कि what they are talking about. मुझे कुछ समझ पल्ले नहीं पड़ रहा था कि वो लोग क्या बात कर रहे हैं। अब ग्रीक से समझ लो, ग्रीक हमें नहीं समझ आएगी, तो ऑल ग्रीक टू मी मतलब कांट कॉम्प्रीहेंड, आप उसको समझ नहीं सकते, ठीक है, कांट कॉम्प्रीहेंड।
आपके सिर के ऊपर से जा रही थी वो चीज़, ठीक है। तो ऐसे रिलेट करके हम इन सारे ग्रुप ऑफ वर्ड्स को याद कर सकते हैं। बाकी देखो आगे आप लोग, to ask for too much नहीं, एवरीथिंग इज रेडी, सब कुछ रेडी है, नहीं, आंसर इसका हमारे पास हो गया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। We dodged a bullet when we did not fall for the agent's word. बच्चों इस इडियम का मतलब होता है manage to, manage to avoid an unpleasant, an unpleasant और हार्मफुल सिचुएशन। अब इसको हिंदी में समझ लेते हैं एक बार बच्चों, इसका मतलब क्या है? Manage to avoid an unpleasant और हार्मफुल सिचुएशन। आप कहते हैं कि हम बाल बाल बचे उसके चक्कर में आने से, है ना, हम बाल बाल बचे उसकी बातों में आने से, तो मतलब you manage to avoid an unpleasant और हार्मफुल सिचुएशन। तो किसी अनप्लीजेंट सिचुएशन से बाल बाल बचना, देखो क्या है, to be out of your comfort zone नहीं, to give someone a try, something a try, कोशिश करना नहीं, to narrowly avoid situation, yes, narrowly मतलब with a very small margin, ठीक है, टू स्टार्ट परफॉर्मिंग बेटर, क्या आपने अपने अंदर कुछ सुधार किए हैं और आपने बेटर परफॉर्म करना शुरू कर दिया है। तो देखो इसके लिए मैं आपको बता सकती हूँ, इसके लिए हमारे पास ईडियम होता है बच्चों, गेट, आपने पढ़ा भी है पहले, get your act together. Get your act together का मतलब होता है ऑर्गेनाइज योरसेल्फ, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना और बेटर करना, ठीक है, become more organised and better. तो आप हो सकता है अपनी कुछ आदतों में सुधार करो, अपने व्यवहार में सुधार करो, अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लो और start acting in a better way, ठीक है। चलो और क्या याद कर सकते हैं इसे, ये भी देख लेते हैं। जैसे मान लो आपने कहा mend your ways, mend your ways का मतलब होता है, कहते हैं ना हमारे बड़े हमको कभी-कभी, अपनी आदतें सुधार लो, आदतें सुधार लो, सुधर जाओ, ठीक है, इतने बड़े हो रहे हो, नहीं तो तुम्हें बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जैसे देखो आप इडियम्स को यूज करना शुरू किया करो। मान लीजिए किसी ने कहा कि stop coming late to office, mend your ways, अपनी आदतें सुधार लो, otherwise be ready to face the music. तो फेस द म्यूजिक का मतलब क्या था, भुगतने के लिए तैयार रहना, ठीक है। तो मेंड योर वेज मतलब आदतें सुधारना, अपने आप को सुधारना। इससे एक और इडियम याद करो मेंड से, क्योंकि हम कनेक्शन बनाते हैं, तो it's never too late to mend, it is never too late to mend. Hindi में याद करते हैं इसको, कहते हैं ना कि, अ, सुबह का भूला सुबह का भूला रात को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते हैं ना, इसको मैं लिख नहीं रही हूँ, देख लेना। सुबह का भूला रात को घर आ जाए तो उसे भूला नहीं कहते, मतलब कभी भी इतनी देरी नहीं होती कि आप अपने आप को सुधार ना पाओ, ठीक है। क-, ऐसा लगता है कि मे-, मेरे से गलती हो गई, जिस वक्त महसूस होता है उसी वक्त उसको स्वीकार कर लो, मान लो, तो it is never too late to mend, okay. अच्छा, हमारे पास एक इडियम और है, turn over a new leaf. अगर हम देखते हैं, देखो कुछ नहीं पता एग्जाम में कहाँ से क्या आ जाएगा। Turn over a new leaf, ठीक है, जिसका मतलब होता है to change the way you behave, ठीक है। Turn over a new leaf, to change the way you behave, आपका जो बर्ताव करने का तरीका है उसे बदल लो, चेंज कर लो। तो कहीं ना कहीं देखो सब एक जैसा बता रहे हैं। To act your, uh, to, uh, get your act together मतलब, uh, start performing better and organise yourself, आदतें सुधार लेना, ठीक है। कभी भी इतनी देर नहीं होती कि आप अपने आप को सुधार ना पाओ। और to change the way you behave, अपना व्यवहार बदल लेना। आंसर हम पहले ही कर चुके हैं, टू नैरोली अवॉइड सिचुएशन, ठीक है। बैंड ओवर बैकवर्ड्स का मतलब होता है बच्चों doing your best, doing your best, अपना बेस्ट करना, अपना बेस्ट देना, या फिर मेक एवरी पॉसिबल एफर्ट, या फिर मेक एवरी पॉसिबल एफर्ट, जो कुछ भी मुमकिन है ना प्रयास वो आप कर दें, कोई कसर ना छोड़ें। तो डूइंग योर बेस्ट और मेक एवरी पॉसिबल एफर्ट। अब ये बैंड ओवर बैकवर्ड्स बनता कैसे है, देखो एक बार इमेजिन करो कि जिम जब हम जाते हैं हमारा एक कोच होता है, है ना, और हम अपने, ये सभी के साथ होता है, ह्यूमन नेचर होता है कि जो सिखाने वाला होता है, सीखने वाला हमेशा उसको इम्प्रेस करना चाहता है। तो जो जिम जाने वाला व्यक्ति है वो दिखाएगा अपनी बॉडी को पूरी तरीके से बेंड करके पीछे की तरफ दिखाएगा और ये तारीफ सुनना चाहेगा कोच से कि देखो my, my body has become so flexible, ठीक, ठीक है कि मैं अपने आप को पूरी तरीके से बेंड कर सकता हूँ पीछे की तरफ। तो मतलब पूरी कोशिश करेगा कि वो अपने कोच को इम्प्रेस कर दे, है ना। तो working hard to try to impress, answer तो हमारे पास हो गया ये, है ना। अब आपको इससे रिलेट करके अगर आप देखो तो leave no stone, leave no stone unturned, leave no stone unturned मतलब कोई कसर ना छोड़ना, ठीक है, कि mummy papa in this attempt I am going to leave no stone unturned to get good marks in the examination, कि इस बार मैं कोई कसर नहीं छोड़ूँगा अच्छे मार्क्स हासिल करने के लिए, ठीक है। गोइंग बैकवर्ड, देखो वर्ड मीनिंग हो गया, होगा नहीं। यूजिंग रॉन्गफुल मीन्स, ठीक है, गलत साधनों का प्रयोग करना, और वॉकिंग स्लोली एंड लेजीली। बच्चों वॉकिंग स्लोली एंड लेजीली, इससे आप याद कर सकते हो drag your feet. अब सोचो, एक तो मम्मी ने, मान लो दो भाई हैं, बड़ा वाला बहुत एक्टिव है, छोटे वाला सुस्त है, आलसी है। मम्मी ने कोई काम बताया, बड़ा वाला उठ के खड़ा हो गया और तुरंत उस काम को कर दिया, और छोटे वाला ऊँग रहा है, आलस में है, उठ रहा है धीरे धीरे। तो मम्मी ने कहा इतना आलस क्यों कर रहे हो, जल्दी एक्टिव रहो थोड़ा सा। तो बिल्कुल कैसे ड्रैग योर फीट, मतलब बहुत ही लेजरली और आलस में ड्रैग कर रहा है ना वो फीट को, उसको घिसना पड़ रहा है अपने पैरों को, ऐसा लग रहा है जैसे बिना इच्छा के उसे चलना पड़ रहा है, काम करना पड़ रहा है। तो इस इडियम का यूज आप हर उस सिचुएशन में कर सकते हो जिसमें अनविलिंगली और आलस के साथ आप कोई काम कर रहे हैं, ठीक है। तो व्यक्ति किस तरह काम करेगा, हमने बहुत सारे ऐसे वर्ड्स पढ़ रखे हैं, देखो वो कैसे काम करेगा, लेजरली काम करेगा, है ना। और कैसा कर सकता है, लैंग्यूरसली। बच्चों आप लोग मेरे हिसाब से कनेक्ट कर पा रहे होंगे वोकैबुलरी की क्लासेस से, आप IDIOMS के साथ वोकैबुलरी रिवीज रिवीजन कर सकते हैं, है ना। तो लैंग्यूरस क्या था, लैंग्यूरस मॉर्निंग्स मैंने कहा था जिसमें मन नहीं हो रहा उठने का, कुछ काम करने का, ऐसा लग रहा है बस पड़े रहो पड़े रहो, तो सुस्त सुस्त सुस्ती सुस्ती वाली मॉर्निंग्स हो गई, दिन हो गए। इसके अलावा आप कुछ वर्ड्स याद करने की कोशिश करो। स्लॉथफुल कैसा व्यक्ति है, आलसी है, है ना। और इनर्ट, इनर्ट भी कैसा है, आलसी है। बाकी के आप खुद कनेक्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I hate to get off on the wrong foot. बच्चों इसका मतलब होता है a bad start, a bad start. अब ये स्टार्ट किसी भी चीज़ की हो सकती है बच्चों। आपने कोई बिजनेस स्टार्ट किया मान लो, है ना, कोई भी एक्टिविटी स्टार्ट की या कोई रिलेशनशिप स्टार्ट किया और वो काफ़ी बैड टर्म्स पे स्टार्ट हुआ मान लो, तो उसी चीज़ को कहेंगे to get off on the wrong foot. तो स्टार्ट अ रिलेशनशिप और एक्टिविटी बैडली बिल्कुल सेम वही मीनिंग दे रहा है, देखो, है ना। To start something with an injury और रॉन्ग फुट, इसने रॉन्ग फुट को रॉन्ग फुट ही ले लिया, अपसर्ड ऑप्शन को एलिमिनेट कर दो। To start something with neutral facts और to start something with positive factors, answer हो गया आपका ए। नेक्स्ट देखते हैं, a leopard can't change its spots. अब देखो ये तो हम वैसे भी काफी हमने सुना होगा कि भाई एक इंसान अपनी फितरत नहीं बदल सकता, नीयत नहीं बदल सकता, है ना। कहते हैं ना कि अगर आप सांप को दूध पिलाओगे तो ऐसा नहीं कि वो आपको डसेगा नहीं, मतलब इंसान अपनी फितरत से बाज नहीं आएगा। तो एक लेपर्ड जो है वो अपने स्पॉट्स को चाहे बदल ले लेकिन उसकी फितरत नहीं बदलेगी, ठीक है। तो a visual presentation is far more descriptive than words, ऐसा बता, बता रहा है क्या वो? नहीं। Something good that is not recognised at first, कुछ इतना अच्छा जो कि पहली नजर में रिकॉग्नाइज नहीं किया जा सकता। You can not change who you are, बिल्कुल आप जो हो आप अपने आप को बदल नहीं सकते, कोशिश कर सकते हो, प्रिटेंड कर सकते हो कुछ टाइम के लिए, बट हमारा जो बेसिक नेचर है वो चेंज नहीं हो सकता। And someone who is cherished above all others, cherished का मतलब होता है बच्चों लव्ड और केयर्ड, जिसकी बहुत देखभाल की जाती है, बहुत प्यार से रखा जाता है। आंसर हो गया हमारा सी।
Next question देखते हैं बच्चों। The best of both worlds का मतलब है enjoy the benefits of two different situations, ठीक है, enjoy the benefits of two different situations, जिसके लिए आप हिंदी में यूज करते हैं ना कि उसके तो दोनों हाथों में लड्डू है, मतलब दो सिचुएशंस हैं डिफरेंट और दोनों का ही, दोनों के मजे वो लूट रहा है, दोनों का फायदा मिल रहा है। तो क्या है, better to show than tell. देखो better to show than tell का मतलब है कि एक तो मैं कहूँ और एक मैं करके दिखाऊं। तो कह रहा है कि करके दिखाना ज्यादा बेटर है। मतलब आप इसको इस चीज से डिनोट कर सकते हैं ना, actions speak louder than words. बोलने से कुछ नहीं होता, करके दिखाओ, है ना। तो actions speak louder than words. Okay, good things come after bad things, बिल्कुल सही बात है। ये हमें आ, अपनी डे टू डे लाइफ में भी सीखना चाहिए कि हमारे साथ एक आधे छोटे छोटे फेलियर आ जाने से, छोटे छोटे अस्थायी दुख आ जाने से हम बड़े परेशान हो जाते हैं। जबकि इस लाइन को देखिए, good things come after bad things, yes definitely, बुरा होता ही इसलिए क्योंकि कुछ अच्छा होना होता है। अब इसको कैसे कैसे दिखा सकते हो, देखो हम एक लिखते हैं, आपने इसको पढ़ा ना, ब्लेसिंग्स, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, एक तो ये हमने पढ़ा है, है ना, हम रिलेट करके देखते हैं। या फिर आपने सुना होगा a dark cloud has silver lining, ठीक है। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज का मतलब आपने क्या देखा था कि कभी-कभी जब हमारे साथ कुछ गलत होता है तो हमें एट फर्स्ट तो ऐसा लगता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ है, क्यों मुझे असफलता मिली, लेकिन लेटर ऑन आपको ये महसूस होता है कि वो असफलता बहुत ज़रूरी थी क्योंकि वो ना होता तो शायद आज ऐसा ना होता। जैसे देखो एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, किसी ने मान लो कोविड टाइम में सोचा हो कि मैं आउट ऑफ इंडिया जाऊँगा और किसी वजह से वो नहीं जा पाया या, अ, उसके टिकट कैंसिल हो गया या कुछ भी ऐसा हो गया, और फिर जब वो वेव आई कोविड की तो उसने ज़रूर सोचा होगा कि अच्छा हुआ मैं नहीं गया, it is just like a blessing in disguise. तो शुरू में तो उसे तकलीफ हुई कि वो जा नहीं पा रहा है, लेकिन जब देखा कि इतना खराब माहौल हो गया है, मैं घर से इतनी दूर जाने वाला था, मैं अटक जाता, तो मतलब उसको राहत मिली कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, है ना। डार्क क्लाउड है सिल्वर लाइनिंग आप कहते हैं। After a storm the sun comes out, after a storm the sun comes out, ये भी यही बता रहा है। देखो after a storm the sun comes out, मतलब कितना भी बुरा हो जाए उसके बाद में अच्छा होता ही होता है। Every rose has its thorn, ये क्या बता रहा है आपको?
Every rose has its thorn. कहते हैं ना कि भाई सुख है तो दुख भी है। अगर जैसे गुलाब है, गुलाब इतना सुंदर दिखता है लेकिन उसमें कांटे भी होते ही होते हैं, तो मतलब at the same time you have to accept both the things, positive and negative, both the things, okay. और dark cloud has a silver lining का मतलब है कि हर अंधेरे बादल, बादल के बाद एक आशा की किरण होती ही होती है, वो भी आपको वही डिनोट कर रहा है, ठीक है। अच्छा देखो, अब अगर हम कोशिश करें इससे और कुछ याद करने की, रिलेट करने की, तो मैं क्या कह सकती हूँ, मैंने कहा देखो जो हो गया सो हो गया, भूल जाओ, है ना। हर, अ, हर, अ, डार्क क्लाउड के बाद एक सिल्वर लाइन होती ही होती है, मतलब हर बुराई के बाद अच्छा ही होगी होगी, जो हो गया उसे जाने दो, पास्ट की बातों को भूल जाओ। अब इस पास्ट की बातों को भूल जाओ, इसके लिए मैं क्या क्या कह सकती हूँ, इसके लिए देखो आप क्या क्या कह सकते हो। आप कह सकते हैं, यहाँ लिख देते हैं ना, उसके आगे यहाँ लिख देते हैं, आप कह सकते हैं लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स, जो हो गया सो हो गया, है ना। और क्या कह सकते हैं हम, और कह सकते हैं don't cry, don't cry over spilt milk. ये S P I double L E D भी हो सकता है और S P I L T भी हो सकता है, है ना। और let sleeping dogs, let sleeping dogs lie, इन तीनों का ही मीनिंग क्या है कि पास्ट की बातों को मत याद करो। जैसे देखो लेट बायगॉन्स बी बायगॉन्स, जो हो गया सो हो गया। Don't cry over spilt milk, don't cry over your past, जो हो गया उसे भूल जाओ। लेट स्लीपिंग डॉग्स लाई, कहते हैं ना गड़े मुर्दे मत उठाओ, ठीक है, गड़े मुर्दे मत उठाओ, मतलब डेड बॉडीज हो गए ना, गड़े मुर्दे, अब हो गया जो होना था, उसकी बातें क्यों लेकर आनी है बीच में। तो उसका सीधा सीधा जो इंग्लिश है ना, गड़े मुर्दे उखाड़ना, उसकी ये है। तो लेट स्लीपिंग डॉग्स लाई, गड़े मुर्दे मत उखाड़ो, ठीक है। तो इतने सारे हमने इडियम्स याद किए जैसे तैसे रिलेट करके। नेक्स्ट देखते हैं हम गुड थिंग्स, ये हो गया आपका मेक पीपल कंफर्टेबल, लोगों को कंफर्टेबल फील कराना और एक आइडियल सिचुएशन। तो देखो जब आप बात करते हो कि आपको दोनों ही परिस्थितियों के लाभ मिल रहे हैं, तो आपके लिए आइडियल सिचुएशन हो गई ना, आंसर हमारा हो जाएगा डी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, More people in Turkey are on the bread line now than 30 years ago. बच्चों ब्रेड लाइन एक लाइन ऑफ इनकम होती है, लाइन ऑफ इनकम होती है, ठीक है, जिस पर ये मेजर किया जा सक जाता है on which someone is considered poor, ठीक है, line of income on which someone is considered poor. ये एक ऐसी लाइन है जिस पर व्यक्ति को पुअर माना जाता है, जैसे पावर्टी लाइन होती है ना, हम कहते हैं, ठीक है। तो earn a lot of money, बहुत सारा पैसा कमाना, be very expensive, very expensive के लिए हमने to cost an arm and a leg पढ़ा था अभी, है ना। और एक्सपेंसिव के लिए हमारे पास वर्ड्स कौन कौन से, एक्सटॉर्शनेट है, बहुत बार रिपीट कर चुकी हूँ मैं आप, आपको ये, है ना। और एग्जॉर्बिटेंट, याद रखेंगे आप इन सारे वर्ड्स को, ठीक है। एक्सटॉर्शनेट एंड एग्जॉर्बिटेंट। और ईडियम क्या हो गया? Cost an arm and a leg. Be very poor, बिल्कुल very poor. Are well educated, बच्चों जो वेल एजुकेटेड होते हैं ना उनको आप एरुडाइट कहते हो, और क्या कहते हो? लर्निड कहते हो, है ना, और क्या कहते हो? सोफिस्टिकेटेड कहते हो, सोफिस्टिकेटेड कहते हो, एनलाइटेंड कहते हो। बत्ती जल गई मतलब उनके दिमाग की, ठीक है, सोफिस्टिकेटेड। चलो नेक्स्ट देखते हैं। Both Nitin and Uday are of the same interest, मतलब they are very similar in their interest, their nature, है ना, their personality and character. तो पर्सनालिटी कैरेक्टर में, स्वभाव में एक जैसा सा होना, बी वेरी सिमिलर। तो देखो are of the same interest का मतलब क्या है? Under the weather birds of the same feather. Birds of the same feather का मतलब होता है बीइंग वेरी सिमिलर, ठीक है, बिल्कुल एक जैसा दिखना। अब इसके लिए हमारे पास कौन कौन से वर्ड्स है? बी ऑफ लाइक माइंड है एक तो, देखो idioms, be of like mind, ठीक है, और two peas of a pod, pod मैंने बताया था जिसमें मटर होते हैं, two peas of a pod, है ना। और हमने आई थिंक अपनी पिछली क्लास में देखा था cut from the same cloth, ये आया था ना, cut from the same cloth. और एक ही थान में से अगर कपड़ा कटा है और दो ड्रेसेस बनी है तो बहुत सिमिलर होंगी। तो इन सभी का मतलब क्या है? सिमिलर होना, कैरेक्टर में, नेचर में, ठीक है, इन सब चीज़ों में। अब ये भी देख लेते हैं ब्लोइंग स्मोक विदाउट फायर, जिसका मतलब होता है बिना आग के, बिना आग के धुआं नहीं उठता, कहते हैं ना आप। जैसे कोई र्यूमर है, कोई अफवाह फैली है, अब हर इंसान उन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात कर रहा है, तो हम कहते थे ना भाई कहीं ना कहीं तो कोई सच्चाई ज़रूर है इस बा-, बात में। और फिर हम कहते हैं कि बिना आग के धुआं नहीं उठता, मतलब these rumours definitely has, have some, uh, कुछ ना कुछ तो बेस है इसका, है ना, सच्चाई है इसके पीछे। डिफरेंट केटल्स ऑफ फिश का मतलब होता है बच्चों different from others, different from others, ठीक है, जिस, जिसमें भी कंपैरिजन कर रहे हैं आप, different from others. Under the weather का मतलब होता है बीइंग सिक, थोड़ा सा बीमार फील करना, ठीक है, थोड़ा हल्का फुल्का सा बीमार फील करना, हल्की फुल्की बीमारी, ठीक है, माइल्ड इलनेस, माइल्ड इलनेस मतलब आपको क्या होती है, आपको क्या होती है, बेचैनी होती है, मेलेज कह सकते हैं आप उसको, बीमारी के लिए मेलेडी वर्ड अपने पास है, है ना, और एलिमेंट है छोटी मोटी बीमारियों के लिए, ठीक है, एंड इनडिस्पोजिशन, ये सब छोटी मोटी बीमारियों के लिए यूज में आ, आते हैं ये सारे वर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। देखो बच्चों, left out in the cold, ये भी हम वैसे पहले कर चुके हैं, left out in the cold. अब इसका मतलब तो होता है टू बी इग्नोर्ड, नेग्लेक्टेड और अवॉइडेड, नेग्लेक्टेड और अवॉइडेड। जैसे मान लो बच्चों का एक ग्रुप है, होता है ना, बच्चे गुट बना लेते हैं कि हम, हम दस पंद्रह लोगों का ग्रुप है। अब वहाँ मोहल्ले में एक नई फैमिली आई, एक बच्चा वहाँ भी है बारह पंद्रह साल का, अब वो घूमता फिरता जाता है उनके पास, मुझे भी खिला लो, मुझे भी अपने ग्रुप में शामिल कर लो। बट अगर आपने कहा कि that group has left me in the left, left me out in the cold, मतलब उन लोगों ने मुझे अवॉइड कर दिया, मुझे अपनी टीम में नहीं लिया, तो इग्नोर करना, अवॉइड करना इसका आंसर है। टू लीव इन हरी, जल्दीबाजी में निकलना। To bear extreme weather condition, अब कोल्ड से इन्होंने मौसम ले लिया, वेदर कंडीशन, तो अबसर्ड ऑप्शन वैसे ही हटा देते हैं। टू सर्व स्टेल, स्टेल मतलब बासा, बासा और ठंडा फूड, ठंडे फूड की बात हो रही है कि नहीं, आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट देखो, choosing not to pursue a degree in computer engineering was dash as the market for them is extremely limited nowadays. अगर आपको ध्यान हो तो अभी अभी हमने पिछले कुछ क्वेश्चंस में देखा था, कोविड वाला एग्जाम्पल लिया था कि कंप्यूटर इंजीनियरिंग में डिग्री परस्यू न करने को चूज करके मैंने क्या किया, देखते हैं इसमें से, क्योंकि मार्केट जो है ना इस चीज़ के लिए एक्सट्रीमली लिमिटेड हो गया है इन दिनों, तो मतलब जो हुआ अच्छे के लिए हुआ। तो एरी फेरी का मतलब होता है कुछ ऐसा जो इम्प्रैक्टिकल है, इम्प्रैक्टिकल, फैंसीफुल है, ठीक है, अनरीजनेबल है, बिल्कुल अनजस्टिफेबल है, माना नहीं जा सकता। जैसे किसी ने कहा मेरे लिए चाँद तोड़कर ला दो, तो मैंने कैसी बात करी, बड़ी ही फैंसीफुल और इम्प्रैक्टिकल बात कर दी, अनरियलिस्टिक बात कर दी, ठीक है, unrealistic means I am trying to make castle in the air, पढ़ा था ना आपने इडियम, ठीक है, कैसल इन द एयर, हवाई के लिए बनाना। ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, बिल्कुल ठीक बात है, ये तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज हो गया, ठीक है। एंड एलिवेटर पिच होता है बच्चों, a brief speech, a brief speech that mentions the main idea. आप जो कुछ भी बोलना चाहते हो, कोई प्रोजेक्ट है, है ना, किसी बारे में आप बात कर रहे हो, उसकी आपने टैगलाइंस, कुछ ब्रीफ एक स्पीच दे दी जिसमें पूरा का पूरा प्रोजेक्ट आ गया, मेन आइडिया आ गया, तो वो एक छोटी सी स्पीच। अब कट अबव का मतलब होता है बच्चों बेटर देन अदर्स, औरों से बेहतर होना, बेटर देन अदर्स, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, I think we should dash before buying this car. हमें क्या कर लेना चाहिए, हमें बहुत ज़्यादा खा लेना चाहिए क्या, घोड़े की तरह ईट लाइक अ हॉर्स, मतलब बहुत ज़्यादा खाना, तो मतलब व्यक्ति कैसा है, ग्लटन, ग्लटन कहते हैं ना पेटू को, और क्या कह सकते हैं, गवर्नमेंट, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा खाता है, G O U R M A N D, बहुत ज़्यादा खाता है। अच्छा, व्यक्ति फिर क्या करता होगा? बिंज ईटिंग, जैसे बिंज वॉच होता है ना, बिंज ईटिंग करता होगा। अच्छा, एक डिसऑर्डर होता है जिसको आप कहते हैं बुलीमिया। बुलीमिया में व्यक्ति बहुत ज़्यादा खाता है, ठीक है, eating a lot, eating a lot, बहुत ज़्यादा खाना। इसका जस्ट ऑपोजिट क्या हो जाएगा? एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया, एनोरेक्सिया मतलब eating very less, eating very less. Why? Because person को डर है कि कहीं वो मोटा ना हो जाए, ठीक है, he is afraid of being fat, anorexia. तो बुलीमिया एनोरेक्सिया को आप अलग से याद कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा खाना, ठीक है, और एनोरेक्सिया हो गया बहुत कम खाना। Get out our high horse, ठीक है, हाई हॉर्स। अब इसको कैसे याद करो, जैसे घोड़े पर जो व्यक्ति बैठा है वो डाउन टू अर्थ नहीं है। अब पहले के टाइम से याद करो, जो लोग अत्याचार करने वाले होते थे वो घोड़ों पे सवार होके आते थे, तो वो कैसे थे? घमंडी थे, सुपरसिलियस थे, एरोगेंट थे, है ना, हॉटी थे, ठीक है, ये सारे वर्ड्स। तो अब उनको क्या कहा जा रहा है? Get off your high horse, मतलब घमंडी होना छोड़ दो, बहुत हो गया, डाउन टू अर्थ हो जाओ, ठीक है, लोगों को अपने से कम समझना छोड़ दो। तो इसका मतलब आप कैसे समझ सकते हो? स्टॉप बीइंग, अब याद करो अपने पास वर्ड था ना supercilious, stop being supercilious. Supercilious मतलब घमंडी, घमंडी, इतना घमंडी होना अच्छा नहीं है। अब जब जो व्यक्ति सुपरसिलियस है वो बोस्टफुल भी हो सकता है, है ना, बोस्टफुल मतलब जो खूब डींगे हाँकता है, ओके। अच्छा, सुपरसिलियस से आपको वोकैब की क्लास में क्या क्या याद कराया था? सुपरसिलियस घमंडी है, सुपरफिशियल स्केची है, कर्सरी है, ऊपर ऊपर से सतही, जो कि सीरियस नहीं है, डीप नहीं है, शैलो है। इसका ऑपोजिट क्या था? कॉम्प्रिहेंसिव था, ठीक है। और फिर सुपरफ्लुअस क्या था? सुपरफ्लुअस था अननेसेसरी, रिडंडेंट, एक्स्ट्रा, सरप्लस, जो कि जरूरत से ज्यादा था, जिसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। चलो, होल्ड योर हॉर्सेस का मतलब होता है बच्चों टू स्टॉप एंड पॉज, मतलब आप व्यक्ति को कह रहे हैं don't be curious, don't be hasty, don't be eager, don't be keen, ठीक है, इतने ईगर मत बनो, उत्सुक मत बनो, डोंट टेक इम्पल्सिव एक्शंस, इतनी जल्दी बिना सोचे समझे एक्शंस मत करो, डिसीजंस मत लो, होल्ड योर हॉर्सेस, ठीक है, थोड़ा रुको, थोड़ा ठहरो, सोचो और उसके बाद कोई डिसीजन लो। तो होल्ड योर हॉर्सेस। और स्टॉप टू चेंज हॉर्सेस का मतलब होता है to stop using one system, to stop using one system, या तो आप सिस्टम के बारे में कहेंगे या फिर to stop supporting one person, to stop supporting one person, कि भाई एक ही एक सिस्टम को फॉलो करना छोड़ दो या एक ही एक व्यक्ति को सपोर्ट करना छोड़ दो, ठीक है। तो यहाँ आई थिंक वी शुड क्या थोड़ा रुकना चाहिए बिफोर बाइंग दिस कार, ठीक है। बहुत खाना नहीं चाहिए, घमंड नहीं तोड़ना चाहिए, होल्ड आवर हॉर्सेस, ठीक है। और देखो वी आ रहा है ना, वी, तो वी से देखो आवर को कनेक्ट करो, ये ऐसे भी हो सकता था, वी से आवर को कनेक्ट कर लो, ठीक है। नेक्स्ट देखो, क्रैक समवन अप का मतलब होता है बच्चों किसी को बहुत हंसाना, टू मेक समवन लाफ, ठीक है। एंग्री नहीं करना, क्रिटिसाइज नहीं करना, ठीक है। To force someone to commit a mistake, किसी व्यक्ति को फोर्स करना कि आप गलती करो, ये भी नहीं है। क्रिटिसाइज क्या क्या हो गया, कंडेम्ड हो गया, कास्टिगेट, कास्टिगेट हो गया, चेस्टाइज हो गया, ये सारे वर्ड्स हैं। टू मेक समवन एंग्री मतलब उसको क्या कर रहे हो आप, एग्रेवेट कर रहे हो, गुस्सा दिला रहे हो और एग्जैस्परेट कर रहे हो, एग्जैस्परेट कर रहे हो, ठीक है। वैक्स हो गया, इरिटेट कर रहे हो, अर्क कर रहे हो, है ना। एग्जैसरबेट याद करना अपने आप क्या था, एग्जैसरबेट का मतलब क्या था, ठीक है। एग्जैसरबेट और एग्जैस्परेट दोनों डिफरेंट है। एग्जैसरबेट का मतलब था बदतर बनाना, इसका ऑपोजिट हो जाएगा एमीलियोरेट, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। What a small world when you meet someone by chance. Market में गए, किसी से मिल गए, आपने कहा अरे आप यहाँ कैसे इतने सालों बाद, देखा दुनिया कितनी छोटी है। तो आप बोलते हैं what a small world means what a coincidence, क्या कोइंसिडेंस है कि हम यहाँ मिले, ठीक है। तो वर्ल्ड इज ग्रेट नहीं, विलेज नहीं, ब्यूटीफुल प्लेस नहीं। नेक्स्ट देखो, any sort of unfair conduct, आप एक अनैतिक इमोरल बिहेवियर की बात कर रहे हो कि किसी भी तरीके का इमोरल बिहेवियर टॉलरेट नहीं किया जाएगा इन इंटरनेशनल स्पोर्ट्स टूर्नामेंट में, as it can completely ruin an athlete's career. बिल्कुल इस तरह का व्यवहार एक स्पोर्ट्स पर्सन के करियर को खराब कर सकता है। तो हैंड इन द मड ना, ये आपको स्टिक इन द मड भी दिखेगा, कॉमनली तो यही दिखेगा, स्टिक इन द मड, ठीक है, जिसका मतलब होता है बच्चों ओल्ड फैशन। ओल्ड फैशन व्यक्ति कैसा है, ओल्ड फैशन है, इसलिए टू सीरियस, बहुत ज़्यादा सीरियस है, गंभीर बहुत रहता है, है ना। And avoids new and enjoyable activities, और क्या करता है, avoids new and enjoyable activities. बहुत सारे लोग आपके आसपास भी होंगे, सूमड़े से बैठे रहते हैं, ना हँसते हैं ना बोलते हैं, है ना, एकदम क्या याद करो इससे डाई हार्ड वर्ड था ना, डाई हार्ड, भाई हम तो ऐसे ही ऐसे ही रहेंगे। आपको याद करवाया था एक फार्मर जो है वो ना के बराबर नई टेक्नोलॉजी को एक्सेप्ट करने में कंफर्टेबल होता है। तो ऐसा व्यक्ति जो चेंजेस नहीं चाहता, ओल्ड फैशन है, पुराने कस्टम्स पे, ट्रेडिशंस पे, विचारों पे टिका हुआ है, वो डाई हार्ड है, है ना, डाई हार्ड मतलब मॉडर्न नहीं है, लिबरल नहीं है, ठीक है। अब आप देखो यहाँ पर फाउल प्ले तो इसका आंसर हो जाएगा। वाई फाउल प्ले इसका आंसर इसलिए होगा क्योंकि फाउल प्ले अनफेयर और ट्रीचरस एक्शन होता है, अनफेयर और ट्रीचरस अनफेयर और ट्रीचरस एक्ट। बेसिकली वो क्या है, अकॉर्डिंग मतलब अगेंस्ट द लॉ और रूल होगा, ठीक है, कुछ ऐसा जो अगेंस्ट द लॉ है, अगेंस्ट द रूल है। अब कोई भी चीज़ जो ट्रीचरस है वो क्या क्या है भाई, जो ट्रीचरस है वो स्प्यूरियस है, धोखा देने के लिए यूज कर रहे हो आप उसको, है ना, और परफिडियस है, परफिडियस है, ठीक है, और फ्रॉड्यूलेंट हो जाएगा, है ना, डिसीटफुल हो जाएगा। तो ओवरऑल धोखा देने के उद्देश्य से ऐसा हमने किया है, ठीक है। और ट्रेटरस वर्ड याद होगा आपको, ट्रेटरस भी इसी में आ जाएगा। देशद्रोही के लिए वैसे यूज होता है, बट धोखेबाज, डिसलॉयल के लिए आप यूज कर सकते हैं। रेड हैंडेड का मतलब होता है ना रंगे हाथों। तो जो अनफेयर कंडक्ट है वो तो फाउल प्ले हो गया। नेक्स्ट देखो, we should ask Emily to join our team, she is as keen as, तो देखो एज कीन एज मस्टर्ड होता है, इसमें आंसर ये होगा एज कीन एज मस्टर्ड, जिसका मतलब होता है बच्चों बहुत ही एनर्जेटिक, एंथुजियास्टिक, एनर्जेटिक, एंथुजियास्टिक, ठीक है। और क्या क्या हो सकता है, एनिमेटेड, जोशीला है व्यक्ति बहुत, उसके लिए मस्टर्ड यूज होता है, ठीक है। और एब्यूलिएंट, एक्सयूबरेंट, एक्सयूबरेंट, एब्यूलेंट, ये सारे वर्ड्स याद करेंगे आप एनर्जेटिक के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, uh, he really stinks and smells foul after a hard session at the gym. अब भाई जिम से कोई आएगा कड़ी मेहनत करके, एक्सरसाइज करके, तो उसके शरीर से थोड़ी स्टिंकी स्मेल आएगी, फाउल स्मेल आएगी, बदबू आएगी। तो लेम एक्सक्यूज तो होगा नहीं, क्योंकि वो तो क्या है, अनकन्विंसिंग एक्सक्यूजेस, अनकन्विंसिंग एक्सक्यूजेस मतलब वो क्या है, बेकार के बहाने, बेकार के बहाने। आप ऐसे ऐसे बहाने बना रहे हैं जिन पर इंसान विश्वास ही नहीं कर सकता। तो आप कह सकते हैं don't give me lame excuses and please give me my money back. बहुत लंबा टाइम हो चुका है, अभी इधर उधर के बहाने बनाने बंद करो और मुझे मेरा पैसा वापस लौटा दो, ठीक है। पेन एंड इंक का मतलब होता है बच्चों बदबूदार, pen and ink stinks and smell foul, है ना। आप एक चीज़ और याद रखेंगे, वैसे कभी आ सकता है, पेन एंड इंक का एक मतलब इन राइटिंग भी होता है। जैसे मान लो आपने कहा कि भाई हमारी जो हमारा पूरा कैंपस है, यहाँ बहुत सारे बच्चों को स्मोक करते हुए या इधर कुछ इस तरीके की एक्टिविटीज़ करते हुए पाया गया है, तो ये सब चीज़ें तभी रुक सकती है जब हम अपने इंस्ट्रक्शंस को, निर्देशों को, we have to, uh, put our instructions in pen and ink, है ना। हमें लिखित में देना पड़ेगा बच्चों को, तब वो बाज आएँगे। तो लिखित में भी होता है इसका मतलब। अगर एन आयरन विल है तो स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है, फर्म ओपिनियन, ठीक है, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन और फर्म ओपिनियन है, अड़िग हो आप, डिटर्मिन्ड हो, ठीक है। और एन ओल्ड फ्लेम का मतलब होता है बच्चों एक ऐसा व्यक्ति, one who you had a romantic relation with, एक ऐसा व्यक्ति जिसके साथ आपका एक रोमांटिक रिलेशनशिप था, तो वो ओल्ड फ्लेम है, ठीक है, अब नहीं है, है ना, रिलेशन था, रोमांटिक रिलेशन। नेक्स्ट देखो, Ravi has a strong desire to be in college hockey team this year. पूरा पढ़, देखो जब भी एग्जामिनर आपको सेंटेंस फॉर्मेट में क्वेश्चन देता है ना, तो वो ऐसे ही पेपर को भरने के लिए नहीं देता, टाइम पास करने के लिए नहीं देता, उसको पढ़ा करो, ठीक है। तो रवि की बहुत ज़्यादा अच्छा स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है उसकी to be in college hockey team, इस साल उसकी कॉलेज हॉकी टीम में होने की बहुत डिज़ायर है। एंड ही इज़ वर्किंग हार्ड, और वो खूब मेहनत कर, कर रहा है to gain such skills to fulfil his goal of life. He has clearly made up his mind to achieve his target. तो देखो सेट साइट्स ऑन का मतलब होता है decide to try hard to achieve something, decide to try hard to achieve something, कि भाई आपने पक्का निर्णय ले लिया है कि अब मुझे इस चीज़ को हासिल करना ही करना है और मुझे खूब मेहनत करनी है इसके लिए। तो ऐसा ही कुछ रवि ने भी तो किया था ना, आंसर इसका ए हो गया। To move the goal post का मतलब होता है to change, change the rules और रिक्वायरमेंट्स। भाई किसी जगह के रिक्वायरमेंट्स, किसी, अ, खेल के नियम रूल्स बदल दिए मान लो, जिसकी वजह से सफल होना थोड़ा मुश्किल हो गया है, तो एकदम चेंज कर देना रूल्स और रिक्वायरमेंट्स को। To rise to the occasion का मतलब होता है perform better than usual, perform better than usual. ऐसी स्थितियाँ जब आप सामान्य से ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हो, जैसे मान लीजिए कोई टीम है वो दो राउंड्स में जीत गई, अब उनका जो जोश है वो बहुत हाई होगा, ठीक है, now they will rise to the occasion. अब जब बात फाइनल्स की आ गई है तो बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे, जितना वो यूजुअली करते हैं उससे कहीं ज़्यादा। टू मेक द कट का मतलब होता है बच्चों टू अवॉइड एलिमिनेशन, स्पेशली किसी टूर्नामेंट वगैरह में, ठीक है, एलिमिनेशन को अवॉइड करना। आंसर हो गया हमारा ए। चलो नेक्स्ट देखते हैं। I was going to mention it, मैं ये बताने ही वाला था, but it bore in my mind. ये बियर की सेकंड फॉर्म है बच्चों, बियर की सेकंड फॉर्म है बोर इन माइंड, जिसका मतलब होता है रिमेम्बर और कंसीडर, रिमेम्बर और कंसीडर।
जैसे भाई मम्मी पापा ने बच्चे को जाने से पहले कहा कि तुम जा तो रहे हो, ठीक है, घूमने तो जा रहे हो, but bear it in mind that your exams are on your head. इस बात को दिमाग में रख लेना, याद रखना, कंसीडर करना इस फैक्ट को कि तुम्हारे एग्जाम भी पास आ रहे हैं और तुम घूमने जा रहे हो। स्लिप माई माइंड का मतलब हो गया फॉरगेट समथिंग, आप किसी चीज़ को भूल गए हैं। I am so sorry, it slipped my mind, मेरे दिमाग से उतर गया था, स्लिप हो गया मेरे दिमाग से, आंसर हो गया B. Changed my mind means adopt a different opinion, adopt a different opinion, आपने अपने विचार बदल लिए हैं, ठीक है, मतलब आई चेंज माई माइंड, अब नहीं करना मुझे ये बिजनेस स्टार्ट, है ना। ब्रॉट टू माइंड, जिसमें ब्रॉट जहाँ यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म है, जिसका मतलब हो गया रिमाइंड समथिंग, कोई चीज़ आपको किसी और चीज़ की याद दिलाए, रिमाइंड समथिंग। जैसे देखो हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। आपने कहा this music brings to mind our first meeting. होता है ना, बहुत सारी चीज़ें हमें पास्ट की किसी चीज़ की याद दिलाती हैं। तो हमने कहा this music brings to mind our first meeting, ये म्यूजिक जो है हमें हमारी पहली मुलाकात की याद दिलाता है। नेक्स्ट देखो, I like her because she never likes to make क्या a drop in the bucket. अब खुद सोचो एक इतनी बड़ी बाल्टी है, उसमें एक छोटी सी बूंद होगी तो वो क्या हो जाएगा, very small amount, very small amount. जैसे मान लीजिए आपने कहा कि इस प्रोडक्ट के मार्केट में आने के बाद कंपनी को तो इतना मुनाफा हुआ और जो लोग इस प्रोजेक्ट में शामिल हैं उनको इतना इतना सही पैसा दिया गया, तो मतलब कंपनी वालों के पास तो बकेट थी और उन लोगों को ड्रॉप दी गई, बहुत कम अमाउंट दिया गया। क्विक बक होता है easily and quickly earn money, easily and quickly, बहुत आराम से और बहुत जल्दी अर्न मनी, पैसा बहुत जल्दी कमा लेना, ठीक है। और स्लैप ऑन द रिस्ट हमने प-, पहले भी पढ़ा है, माइल्ड पनिशमेंट है, बहुत ही छोटी सी फटकार डांट जिसके लिए आप यूज कर सकते हैं, वो स्कोल्ड है, रिब्यूक है, है ना, रिप्रीमांड है, छोटी सी फटकार, छोटा छोटी सी डांट। अब बेड ऑफ रोजेस का मतलब होता है बच्चों कंफर्टेबल एंड इजी, कुछ ऐसा जिसको आप मानते हैं कि वो कंफर्टेबल एंड इजी है। जैसे मान लीजिए किसी ने कहा कि फार्मिंग, फार्मिंग जो होती है खेती, farming is no bed of roses. ये मत सोचना कि फार्मिंग बहुत आसान है, farming is no bed of roses, बहुत मुश्किल काम है। तो मैं उसे पसंद करता हूँ क्योंकि she never likes to make very small amount, कोई सेंस ही नहीं दे रहा।
She never likes to made make मतलब स्मॉल पनिशमेंट की बात कर रहे हैं, नहीं। बेड ऑफ रोजेस भी नहीं है, क्विक बक मतलब वो गलत तरीके से जल्दी पैसा नहीं कमाना चाहती कभी, ईमानदारी से कमाना चाहती है, ठीक है। कीप काउंट ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ के रिकॉर्ड को, टोटल को रिमेम्बर करना, याद रखना, ठीक है। Grasping at straw, grasp at straw का मतलब होता है, स्ट्रॉ होता है तिनका कह सकते हैं, ठीक है, और घास फूस कह सकते हैं। तो आपने वो कहावत सुनी होगी कि डूबते हुए को तिनके का भी सहारा बहुत होता है। अब सोच के देखिए, इमेजिन करिए एक व्यक्ति पानी में डूब रहा है और आसपास जहाँ वो घास वास है वो उसको भी पकड़ने की कोशिश करता है कि इससे भी अगर मेरी जान बच जाए तो। ऐसी सिचुएशन जहाँ सारे रिसोर्सेज खत्म हो चुके हैं, आपके पास बचने का कोई साधन नहीं है, तो trying to find the best way to compete with others when nothing you choose is likely to work. Trying to find some way to succeed when nothing you choose is likely to work, है ना। Trying to find some way to succeed when you see others are also doing the same, बिल्कुल भी नहीं। Trying to find manipulative ways to succeed, नहीं। आंसर होगा B, trying to find some way to succeed, best नहीं भाई, बेस्ट कैसे, सम कुछ तो वे होगा ना। और कॉम्पीट नहीं कर रहे हो आप, कॉम्पीट विद अदर्स नहीं, खुद के बचाव के तरीका ढूंढ रहे हो। तो डूबते को तिनके का भी सहारा बहुत होता है, उसके लिए यूज होता है। नेक्स्ट देखो, you can not throw dust into my eyes, तुम मेरी आंखों में धूल नहीं झोंक सकते हो। तो ये तो वैसे भी समझ में आ रहा है, देखो मेरी आंखों में धूल नहीं झोंक सकते, मतलब pull the wool over one's eyes, ये भी ध्यान रखना, pull the wool over one's eyes मतलब धोखा देना, सटरफ्यूज, तुम मुझे धोखा नहीं दे सकते हो, सटरफ्यूज। हुडविंक, ठीक है, आंखों में धूल झोंकना। हर्ट, टेरिफाई, अब्यूज नहीं, मिसलीड और डिसीव मी। अ प्लम जॉब, बच्चों प्लम जो है ना, सेवनटीन सेंचुरी में प्लम का जो यूज है वो एक बहुत लार्ज, अ वेरी लार्ज सम के लिए यूज होता था, ठीक है, सेवनटीन सेंचुरी में। तो वहीं से अगर हम इसको कनेक्ट करें तो लोग ऐसा काम उस वक्त करना चाहते थे कि जिसमें काम तो बहुत कम करना पड़े और एक लार्ज सम ऑफ मनी उनके पास आ जाए, बहुत सारा पैसा आ जाए। तो वो डिफिकल्ट जॉब थोड़ी करेंगे, रेयर भी नहीं करेंगे, जिसमें एक्सटेंसिव ट्रेवलिंग हो वो भी नहीं करेंगे, वो करेंगे ईजी और प्लेजेंट जॉब, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ही मेड अ मेस, ये देखना है हमें, he made a mess of that book case he was suppose to be repairing. उसने क्या कर दिया था उस बुक केस का, made a mess, made a mess का मतलब क्या होता है भाई, उस चीज को पूरे तरीके से स्पॉइल कर दिया था, खराब कर दिया था बुक केस को, जिसको वो रिपेयर करने की सोच रहा था, ठीक है। तो ब्रॉट अ डॉग्स ब्रेस्ट, तो पहली बात तो डॉग्स ब्रेस्ट तो इडियम नहीं है, डॉग्स ब्रेकफास्ट जरूर होता है, तो ये तो नहीं होता, लेकिन डॉग्स ब्रेकफास्ट या फिर डिनर ये इडियम है, ठीक है। And if you consider something dregs breakfast और डिनर, मतलब you disapprove it. Why? Because it is untidy, badly organised, क्योंकि वो अनटाइडी है और बैडली ऑर्गेनाइज्ड है, बैडली ऑर्गेनाइज्ड है, इसलिए, इसलिए आप क्या कर देते हो, उसको डिसअप्रूव कर रहे हो, आपने उसको डिसअप्रूव कर दिया, ठीक है। मेक अ क्लीन ब्रेस्ट का मतलब होता है बच्चों to tell the truth, tell the truth कि हाँ भाई हम नहीं किए ये चोरी, हम मानते हैं हम नहीं किए चोरी, ठीक है। डिफीट स्वीकार कर लेना, हार स्वीकार कर लेना। एडमिट एंड कन्फेस, इसका मतलब हो गया टू एडमिट एंड कन्फेस, ठीक है। ईट हम्बल पाई याद होगा, ईट हम्बल पाई का मतलब भी ये था अपनी गलती स्वीकार कर लेना, हार मान लेना। मेक अ पिग्स ईयर का मतलब होता है बच्चों टू स्पॉइल, स्पॉइल और मिसमैनेज, स्पॉइल और मिसमैनेज, ठीक है। चलो और देखते हैं। हैड अ बूचर हुक, तो देखो बूचर तो क्या होता है, कसाई होता है, बूचर कसाई है, और हुक होता है खूंटी। अब सोच के देखो एक कसाई की दुकान पे उसकी खूंटी पर क्या हैंग रहेगा, फॉर हैंगिंग कारकसेस और मीट, ठीक है, used for hanging carcasses and meat. जो कसाई की दुकान पे खूंटी होगी, हुक होगा, उस पे कारकसेस, कारकसेस मतलब होता है भाई कोर्प्स, इसका मतलब होता है कोर्प्स और केडेवर, मतलब डेड बॉडी। हालाँकि कारकसेस जानवर की डेड बॉडी के लिए यूज होता है, कोर्प्स और केडेवर नॉर्मली किसी की भी डेड बॉडी के लिए यूज होगा, तो वो मीट और डेड बॉडीज को टांगने के लिए यूज करता है। अब वो कहेगा हेड अ बूचर्स हुक का, इसका फिगरेटिवली हम क्या मीनिंग लेते हैं, to have a look, to have a look, मतलब उसकी दुकान पर जाएगा कोई कुछ खरीदने, तो जैसे दुकान वाले कपड़े वगैरह दिखाते हैं ना कि देखो ये डिस्प्ले हो रखा है, देख लो आप कौन सा पसंद है, ऐसे ही वो क्या दिखाएगा, उसके दुकान पर लटके हुए मांस को और डेड बॉडीज को दिखाएगा। तो हेड अ बूचर हुक का मतलब है हैव अ लुक, एक नजर डालना, ठीक है। तो आंसर तो हमारा क्या हो गया, देखो ये गलत था इसलिए तो हो नहीं सकता, तो ये हो जाएगा, स्पॉइल कर दिया, मिसमैनेज कर दिया जिसको रिपेयर कराना चाहता था, ठीक है। इसके लिए अपने पास देखो मेक अ हॉर्लिक्स ऑफ, हमारे पास इसी बात को दर्शाने के लिए, किसको, मिसमैनेज करने को, है ना, इसी बात को दर्शाने के लिए IDIOMS हैं मेक अ हॉर्लिक्स ऑफ, ठीक है, और make a muck of, make a muck of, मतलब दोनों का ही मतलब है to do something incompetently. Louse up, और है तीसरा अपने पास louse up, L O U S E, louse up. और एक चौथा है जैसे आप कहते हैं too many cooks spoil the, spoil the, या तो सूप होगा और या फिर ब्रोथ होगा, ठीक है, या तो सूप या फिर broth, B R O T H. इसका मतलब देख लो क्या होता है। देखो, make a Horlicks of, make a muck of, louse up, to too many cooks spoil the soup या ब्रोथ। वैसे भी हम घरों में भी सुनते हैं ना कि भाई एक डिश को बनाने के लिए अगर जैसे कहते हैं ना तीन चार हाथ लग गए तो वो सब्जी खराब हो जाती है। तो यहाँ सूप की बात कर रहे हैं, ब्रोथ शोरबा होता है, तो एक ही सूप को बनाने के लिए अगर बहुत सारे कुक्स हो जाएँगे तो वो काम बिगड़ता ही बिगड़ता है। मतलब एक काम को बहुत सारे लोग मिलके करेंगे तो चांसेस है कि वो खराब हो जाए काम। मतलब इन सारे IDIOMS का यूज आप क्या कर रहे हैं, to do something, uh, uh, in a very clumsy manner, incompetently, आप उसको मिसमैनेज कर दिया, स्पॉइल कर दिया, अनटाइडी कर दिया, बैडली कर दिया। मतलब देखो अगर हम ये कहें कि अब बताओ ऐसे लोग जो अनाड़ी थे, अनाड़ीपन से काम करते हैं, उसके लिए कौन सा वर्ड्स हमारे पास थे? क्लमजी था, क्लमजी था, क्लमजी हो गया, बंगलिंग, क्लमजी, बंगलिंग, लम्पिश, है ना, लम्पेन। ऐसे व्यक्ति अनाड़ी है तो फिर क्या है, मेलेड्रॉइड है, इनकॉम्पिटेंट है, मेलेड्रॉइड हो गया। ये सारे वर्ड्स याद रखने हैं आपको, अनाड़ी अच्छे से काम करना नहीं आता उनको, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। फेस द म्यूजिक बार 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 आ रहा है, मतलब भुगतने के लिए तैयार रहना जो आपने बैड काम किया है, to accept punishment for some mistake which you have done. Okay, keep a straight face, कुछ चीज़ों को बड़े आराम से हम समझ सकते हैं। स्ट्रेट फेस, बिल्कुल सीधा, ना मैं हंस रही हूँ ना कोई भी मेरी मूवमेंट है, मतलब एकदम सीरियस रहना। तो नॉट लाफ और change your expressions even though you want to laugh. हाँ बिल्कुल मन तो हो रहा है हंसने का, ठीक है, लेकिन आपने, आप हंस नहीं रहे हैं, कोई भी एक्सप्रेशंस नहीं दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ तक कि आपको हँसी आ रही है फिर भी। To get on extremely well with someone, ये भी नहीं होगा, ठीक है। और बिकम वेरी कंफ्यूज, कंफ्यूज फिर वही, अच्छा कंफ्यूज है तो इन अ डिलेमा है, एट अ लॉस है, इन अ फिक्स है, है ना। A chicken and egg situation भी होता है इसके लिए, a chicken and egg situation, मतलब एक ऐसी सिचुएशन जिसमें आप कंफ्यूज्ड हो, ठीक है। Make more of an effort मतलब making an effort, attempt to do something, answer हो गया बी।
फेस द म्यूजिक फिर से आ गया, ये रिपीट है क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट देखो, Ram could not go to Delhi for vacation since he was banking on. Banking on का मतलब होता है रिलाई ऑन, निर्भर करना, ठीक है। डिपेंडिंग ऑन हिज बैंक, अब इसने बैंक को बैंक से ले लिया, जबकि आंसर होना चाहिए रिलाई ऑन, ठीक है। Our director took a meeting and asked us to express our views on dash of the new HR policy. हमारा जो डायरेक्टर है वो न्यू एचआर पॉलिसी के लिए क्या जानना चाहेगा, क्या डिस्कस करेगा। प्रोज एंड कॉन्स, कॉन्स का मतलब होता है एडवांटेजेस, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, मतलब उसके फायदे और नुकसान क्या क्या हैं भाई, ये बात डिस्कस करनी थी। अप्स एंड डाउन्स का मतलब होता है बच्चों उतार चढ़ाव, कि भाई उतार चढ़ाव तो आते हैं, कभी अच्छा कभी बुरा, कभी सुख कभी दुख, है ना। दी बैंड वेगन, पहली बात तो देखो इस वर्ड को समझो, बैंड वेगन वो होता है हु कैरीज बैंड, बैंड वगैरह होते हैं ना परेड में, इन परेड और इन प्रोसेशन, जुलूस वगैरह निकलते हैं ना, जुलूस हो गया, परेड हो गई, उनके अंदर बैंड होते हैं। अब एक चीज़ सोचो, जैसे आ, कोई बारात जाती है, कोई जुलूस जाता है, तो लोग अपने अपनी छतों पर खड़े होकर देखने लग जाते हैं। Why? Because this band is attracting attention, increasing attention, तो लोग उसको देखने आ रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, अट्रैक्टिंग अटेंशन, है ना, अट्रैक्टिंग अटेंशन। अब मान लीजिए कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, ट्रेंड में है तो वो क्या है, इन फैशन है, इन फैशन और इन ट्रेंड, ट्रेंड में चल रही है, इस वजह से लोगों का ध्यान उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, अट्रैक्टिंग अटेंशन। क्या गड़बड़ है ये, तो मतलब वो चीज़ फैशन में है, ट्रेंड में है, ठीक है, इसलिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिंग है, ओके। और द हुक तो खूंटी है ही, तो किस चीज़ को डिस्कस करना था, प्रोज एंड कॉन्स को डिस्कस करना था। नेक्स्ट है, he got a burst of energy and started digging again. तो to take bull by the horns का मतलब होता है to face a situation, to face a situation confidently, ठीक है, किसी सिचुएशन को कॉन्फिडेंटली फेस करना। इसके लिए आपने एक इडियम और पढ़ा था, bell to bell the cat, मतलब you are ready to face a dangerous situation, क्योंकि हो सकता है उससे किसी का कुछ अच्छा होना हो, ठीक है, bell the cat. A fancy of someone का मतलब होता है to like someone, to like someone, किसी को पसंद करना। फैंसी का मतलब होता है पसंद करना। हार्ट ऑन द स्लीव का मतलब होता है बच्चों make one's feelings apparent, to make one's feelings अपेरेंट। अब अपेरेंट का मतलब क्या होता है? जो छुपा हुआ नहीं है, छुपा हुआ नहीं है तो कैसा है? ऑब्वियस है, ठीक है। और कैसा है? नोटिसेबल है। अब नोटिसेबल है तो कैसा है? कॉन्स्पिक्यूअस, ठीक है, और एक्सप्लिसिट है, एक्सप्लिसिट, इम्प्लिसिट नहीं है, ठीक है। अ, तो अपनी फीलिंग्स को उजागर करना, छुपाना नहीं, रादर देन हाइडिंग, छुपाना नहीं, ठीक है। इसके लिए आप ये भी कह सकते हैं ओपन योर हार्ट, कहते हैं ना भाई दिल खोल के बात करो, अपनी फीलिंग्स को, इमोशंस को शेयर करो, तो आप कह सकते हैं ओपन योर हार्ट, अपनी मन की बात बता दो। सेकंड विंड होता है बच्चों, सेकंड विंड कहाँ से निकला है? ये स्पोर्ट्स से निकला है। जब व्यक्ति खेल के अपनी इनिंग खत्म करके, अपना पार्ट खत्म करके थोड़ी देर बैठता है, फिर वो थोड़ी और सांस लेता है, अब उसको दोबारा से एनर्जी मिल जाती है अपने आगे के पार्ट को प्ले करने के लिए, ठीक है। तो सेकंड विंड का मतलब हो गया टू बिकम एनर्जेटिक अगेन, है ना। चलिए अब देखो यहाँ पे स्लीव आ रहा था, स्लीव से आपने याद किया था ना, याद रखना इसको भी। ए सब पढ़ा था ना आपने, ace up your sleeve. Ace up your sleeve का मतलब क्या था? एक ऐसी इंफॉर्मेशन या स्ट्रेटेजी जिस, जिसको आप तब तक हिडन रखते हैं, सीक्रेट रखते हैं, जब तक कि उसको उजागर करने की जरूरत ना हो, ठीक है। ये भी आया हुआ है तो आप कनेक्ट करते चले साथ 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 साथ। नेक्स्ट देखो, right now my hands are full, मतलब अभी क्या है, मैं बिजी हूँ, तो हैंड्स को हैंड से तो लेंगे नहीं कि स्वेलन है, टायर्ड है, my hands are filled up, answer होगा मैं बहुत बिजी हूँ, ठीक है। आप ये भी कह सकते हैं, अ, जैसे आप कहते हैं a lot on my plate, मतलब I have a lot on my plate, मतलब अभी करने को मेरे पास बहुत कुछ है, ओके। बॉयल द ओशन, मतलब कुछ ऐसा जो इम्पॉसिबल है, अब ओशन को कैसे बॉयल करोगे, तो मतलब try to do something impossible, okay. और बाकी तो है नहीं, to make someone very angry, angry मतलब इरिटेट, फ्रस्ट्रेट, एग्जैस्परेट, एग्रेवेट, ये सारे वर्ड्स हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, बर्न वंस ब्रिजेस, अब फिर वही बात है, आप एक ब्रिज को पार करके दूसरी तरफ गए, बोट से रिलेटेड भी आया था एक इडियम, आपको याद है, मैं पहुँच तो गई, अब उस बोट को जला दिया किसी ने या ब्रिज को जला दिया, तो मेरे पास अब वापस आने का कोई रास्ता नहीं बचा, तो मतलब impossible to return to an earlier stage, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, इम्पॉसिबल हो गया अर्लियर स्टेज तक पहुँचना। I had to work late in the night for nearly three months to write my first book. तो इसका मतलब क्या है लेट इन नाइट, कौन सा आइडिया में to burn the midnight oil. हमने पढ़ा था कि पहले लोग लाइट तो थी नहीं तो तेल के दिए जलाते थे देर रात तक काम करने के लिए, तो बस वही हो गया, अगर आप देर रात तक पढ़ रहे हो, काम कर रहे हो, तो आप क्या कर रहे हो, you are burning the midnight oil. Take a back seat का मतलब होता है taking a less important role, taking a less important और less active role. Why? ताकि नए लोगों को आगे आने का मौका मिले, वो लोग इन चीज़ों को हैंडल कर सकें कि भाई अब है ना, अ, मेरी एज भी हो रही है, किसी ने कहा अब मैं थोड़ी, मैंने थोड़ी बैक सीट ले लिया, I have taken a back seat, ठीक है, अब नए लोगों को आगे आने दो। टू ब्लो अ फ्यूज मतलब होता है टू बिकम एंग्री और अपसेट, एंग्री और अपसेट, गुस्सा हो जाना, ठीक है। और to look through coloured glasses का मतलब होता है to take an optimistic views, to take an optimistic, optimistic view of something. ये भी कहते हैं ना कि हर चीज में नेगेटिविटी देखने की जरूरत नहीं है। To look through coloured glasses मतलब अपनी, अ, कहते हैं ना कि अपना च-, चश्मा हटा के देखो या फिर किसी चीज में पॉजिटिविटी लाने की कोशिश करो, तो मतलब you have to be optimistic not, uh, pessimistic, ठीक है। आंसर हो जाएगा to burn the midnight oil. You must line the bed you have made. अब यहाँ देखो जहां जहां वर्ड मीनिंग है काट दो। स्लीप ऑन द बेड की बात हो रही है कि नहीं, sleep in your own bed नहीं। बी कंटेंटेड, कंटेंटेड होता है ग्रेटिफाइड, संतुष्ट होना, ठीक है, ये भी नहीं होगा। Face the unpleasant consequences of your own acts, yes, ये बिल्कुल वही तो बात हो गई फेस द म्यूजिक वाली, है ना। तो कहते हैं ना कि जो बोओगे वही काटोगे, तो मतलब be ready to face the music, मतलब आपने जो काम किए उनके कॉन्सिक्वेंसेस को भुगतने के लिए तैयार रहो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, ओपन योर हार्ट, अभी अभी बताया था आपको, ठीक है। शेयर योर डीपेस्ट फीलिंग्स, अपने इमोशंस को, अ, इमोशंस को छुपाना नहीं बल्कि किसी को बता देना। पार्ट एंड पार्सल, देखो पार्ट एंड पार्सल कहते हैं ना, ये तो part and parcel of something होता है, मतलब ये तो इसका अटूट हिस्सा, ये तो होगा ही होगा। तो आप कहते हैं कि भाई दुख और सुख ये तो part and parcel of life है, ये तो सब चलता ही रहता है। तो क्या है बेसिक और एसेंशियल एलिमेंट है। जो एसेंशियल एलिमेंट है वो कैसा है, वो फंडामेंटल है, ठीक है, वो रूडिमेंटरी है, ठीक है, नेसेसरी पार्ट है। आंसर हो गया आपका C. The office management was in dire straits after the financial crash. देखो डायर स्ट्रेट्स का मतलब होता है, डायर स्ट्रेट मीन्स हो गया सिवियर, ठीक है, बहुत ज्यादा सिवियर कंडीशन। किसके बाद? फाइनेंशियल क्रैश के बाद। तो बीइंग डायरेक्ट और फेयर, अगर कोई व्यक्ति डायरेक्ट है, फेयर है, एकदम सीधा बोलता है, तो कैसा है? फ्रैंक है ना, वो फ्रैंक है और कैंडिड है, ठीक है, और फोर्थ राइट है, लल्लू चप्पू नहीं करता, साफ बोलता है जो कुछ भी है, और एसर्बिक है। कहते हैं ना कि she has got such an acerbic tongue, एकदम कड़वा बोलती है, सीधा बोलती है। तो टू बी एक्सट्रीमली हैप्पी, अगर कोई व्यक्ति हैप्पी है तो वो एक्स-, एक्सटेटिक है, ठीक है, जुबिलेंट है, ये सारे वर्ड्स हम पढ़ चुके हैं, रैप्चुरस, इलेटेड, रैप्चरस है, इलेटेड है, ठीक है। In a very bad situation, बिल्कुल वो बैड सिचुएशन में तो इन अ टाइट कॉर्नर हो गया, be in a pickle, be in a pickle भी होता है बच्चों, इन अ पिकल, और be in a tight corner आपको मैंने पहले बता ही दिया था, in a pickle. To walk on already trodden paths, इसका मतलब है already walked on, already walked on many people. अब देखो इसको आप वर्ड मीनिंग से तो कैसे लोगे, ऐसे सारे रास्ते walked on by many people, ऐसे सारे रास्ते, जैसे देखो इसको ऐसे समझो, गाँव में आपने देखा होगा एक पगडंडी बन जाती है, एक ऐसा रास्ता जहाँ से बार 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 लोग आते जा रहे हैं, मूवमेंट हो रही है, व्हीकल्स आ रहे हैं, तो एक पगडंडी बन जाती है। तो मैंने कहा कि भाई देखो, किसी डॉक्टर ने किसी पेशेंट को समझाया जो एक छोटी सी सर्जरी के लिए बहुत डर रहा है, तो उन्होंने कहा देखो आपके लिए नया है बट इस सर्जरी को बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी कराया हुआ है, ठीक है, तो मतलब it has already been a trodden path, मतलब बहुत लोगों ने, आपको ही नहीं लग रही है, आपको इससे डर लग रहा है, बट बहुत लोगों ने इसको कराया हुआ है, ठीक है, तो कुछ नया नहीं है। आंसर हो गया in very bad situation. Heli ignored her father's wish of studying arts. Heli ने अपने पापा की विश को, जो कि कह रहे थे कि आर्ट्स पढ़ लो, उसको इग्नोर कर दिया और इसकी बजाय took admission in commerce, commerce में एडमिशन ले लिया। तो if somebody is beyond the pale, if something is beyond the, uh, pale, इसका मतलब हो गया अनएक्सेप्टेबल। जैसे किसी ने कहा कि your behaviour, your behaviour, uh, last night was really beyond the pale, मतलब अनएक्स-, अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर या कंडक्ट था आपका। बिड डिफाइंस टू का मतलब होता है बच्चों अवहेलना करना, अवहेलना करना। आपको याद होगा वर्ड डिफाई, डिफाई मतलब मना करना, उसी से बना है डिफाइंस, आंसर हो गया बी, है ना। ब्लो ओवर का मतलब होता है डिसअपियर हो जाना, डिसअपियर हो जाना या फिर शांत हो जाना, शांत हो जाना। जैसे कोई भी जो न्यूज़ होती है ना, मान लो बोला कि ये स्कैंडल हुआ तो है इतना बड़ा, अभी मीडिया खूब उछल रहा है, लेकिन चार पांच दिन में सब ब्लो ओवर हो जाएगा। ऐसा ही होता है, सारे मुद्दे दबा दिए जाते हैं, है ना। जैसे आपने कहा this scandal also will soon blow over. Big fish होता है एन इम्पॉर्टेंट, एन इम्पॉर्टेंट और influential person in a group और अ फैमिली, ठीक है, एक ऐसा व्यक्ति जो काफी इन्फ्लुएंशियल और इम्पोर्टेंट पर्सन है। ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। He started with an online company, पूरा पढ़ना पड़ेगा। ऑनलाइन कंपनी स्टार्ट करी, मिलियनेयर बन गया, एंड ही सोल्ड it, उसने उसको बेच दी, इन्वेस्टेड, इन्वेस्ट किया शेयर मार्केट में, बहुत सारा पैसा कमाया। नाउ उसने इन्वेस्ट किया ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री में और एक, अ, ह्यूज वेल्थ जनरेट कर रहा है। तो वो क्या कर रहा है, क्या है उसके पास? उसके पास स्टिंकी फिंगर्स है क्या? स्टिकी, स्टिकी फिंगर्स होता है बच्चों, अ, प्रोपेंसिटी टू स्टील, A propensity to steal, चुराने की प्रवृत्ति, मतलब क्या उसको क्लेप्टोमेनिया है? क्लेप्टोमेनिया मतलब चीजें चुराने की सनक, और प्रोपेंसिटी का मतलब होता है आदत या प्रवृत्ति, ठीक है। तो क्या उसको चीजें चुराने की आदत है अगर वो ऐसा ऐसा कर रहा है? नहीं। As genuine as a three dollar bill, देखो यहाँ चाहे जेन्युइन हो चाहे फोनी हो, दोनों से ही याद रखना, जेन्युइन हो चाहे फोनी हो, अगर ये थ्री डॉलर बिल के साथ आ रहा है तो उसका मतलब स्प्यूरियस ही होगा, स्प्यूरियस हो गया, ठीक है, बोगस हो गया, नकली और फेक हो गया और मेलाफाइड हो गया, इन सब का मतलब नकली ही है, ठीक है, चाहे फोनी हो चाहे जेन्युइन हो। रूल ऑफ थंब का मतलब होता है बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस, कुछ ऐसा जो बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस है और कॉमन सेंस, या फिर आपके कॉमन सेंस पर बेस्ड है, ठीक है, नॉट ऑन अ थ्योरी, किसी थ्योरी पे बेस्ड नहीं है। Okay, rule of thumb. Midas touch है ना, बिल्कुल। अब राजा मिडास वाली कहानी आपको याद होगी, वो जिस भी चीज़ को उसने वरदान मांगा था, जिस भी चीज़ को छूऊँगा सोना बन जाएगी, लास्ट में उसकी बेटी को छुआ गले लगने के लिए, प्यार करने के लिए, वो भी सोने में बदल गई। तो कहते हैं ना, जिस चीज़ को छूता है सोना बन जाती है, मतलब जहाँ भी हाथ डालता है वहाँ उसको काफ़ी फायदा होता है, ठीक है। तो अ स्नोबॉल इफेक्ट होता है बच्चों, एक डोमिनो इफेक्ट, इसको आप डोमिनो इफेक्ट भी बोलते हो। डोमिनो इफेक्ट ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एन एक्शन और event causes many other similar actions और इवेंट्स। एक एक्शन और इवेंट ही कारण बने दूसरे आने वाले एक्शंस और इवेंट्स का। तो कोल्ड एंड अनकंफर्टेबल है क्या? स्नो से ले लिया, देखो नहीं, स्लो मूवमेंट भी नहीं है, किसी को धोखा देना, ट्रिक करना नहीं। And accelerating growth of magnitude, बिल्कुल बिल्कुल एक्सेलरेटिंग ग्रोथ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, what we need is skilled and energetic planning and elbow grease. Elbow grease का मतलब होता है physical hard work, physical hard work, intense, बहुत ज्यादा, ठीक है, इंटेंस हार्ड वर्क। तो hard work that one puts into doing something, बिल्कुल ठीक बात है। अब hard work that one puts into cleaning one's elbow, word meaning ले लिया, हटा दो। ग्रीस ले लिया, हटा दो। Hard work that one puts, uh, into removing grease, फिर से ग्रीस ले लिया, हटा दो। एब्सर्ड ऑप्शन को हटा दो, ठीक है। My final round of spell bee competition is coming up and to win this event I need to study hard from today. बहुत मुझे पढ़ना है आज से ही। तो पोर माई हार्ट आउट का मतलब होता है वही, to speak about your deeply felt emotions, वही मन की बात कहना, ठीक है। तीसरा आइडिया हमारा है देखो इसके लिए, to speak about your deeply felt emotions, ठीक है। बर्न द बुक, ये बम नहीं है, बर्न है। और बर्न द बुक्स का मतलब होता है, कहते हैं ना कि when, uh, you can't do anything, ठीक है, जब कोई भी प्रोग्रेस नहीं नजर आ रही है, आप आगे ही नहीं पढ़ पा रहे हो, तो it is better to burn the book. इससे अच्छा उस सिचुएशन को ही खत्म कर दो, उस प्रॉब्लम को ही खत्म कर दो, rather than sticking to, to the same page. आप एक ही पेज पर स्टिक हो, no progress you can see there, तो इट इज बेटर कि आप उस किताब को ही जला दो, मतलब उस सिचुएशन को ही खत्म कर दो, निकल जाओ बाहर वहाँ से, ये उसका मतलब है, ठीक है। कट टू द चेज का मतलब होता है directly come to the point, directly come to the point, मतलब don't waste time, don't waste time का सेंस दे रहा है यहाँ पे, टाइम वेस्ट मत करो, डायरेक्टली मुद्दे पर आओ, मतलब don't prevaricate, don't beat around the bush, don't do circumlocution, ठीक है। ये सारे वर्ड्स हमने ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। चलो, हिट द बुक्स का मतलब होता है बच्चों to start studying seriously, ठीक है, एंड विद डिटर्मिनेशन, पढ़ाई करना शुरू कर देना। गेट योर एक्ट टुगेदर का मतलब होता है वही अभी आपको बताया ना, अपने आप को ऑर्गेनाइज करना और बेटर परफॉर्म करना, to organise yourself so that you can do something properly. बिल्कुल सही है, क्या क्या पढ़ा था, सुधार लो अपने आप को, मेंड योर वेज, है ना, it is never too late to mend, ठीक है, मतलब कभी भी ऐसी स्थिति नहीं आती कि आप अपने आप को बदल ना पाओ। टू रुइन वंस प्लान्स के लिए आपके पास ईडियम है to upset, to upset apple cart. किसी एप्पल कार्ट को खराब कर देना, मतलब to upset the apple cart means किसी के प्लान्स पूरी तरीके से खराब कर देना, ठीक है। टू अंडरस्टैंड समथिंग कॉम्प्लिकेटेड, किसी कॉम्प्लिकेटेड चीज को समझना। अच्छा, इसके, इस, इसके साथ एक ईडियम याद करो आप, hard nut to crack, hard nut to crack मतलब very difficult to deal with. If a situation is hard nut to crack मतलब very difficult and complicated to deal with. And if a person is very difficult to deal with, आप कहते हैं भाई तुम्हारे फूफा जी से मैं नहीं बात कर सकता, बहुत ही अजीब व्यक्ति हैं, मतलब he is a very hard nut to crack, उन्हें समझना बड़ा ही मुश्किल है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड व्यक्ति है, ठीक है। और गेट द कॉन्वर्सेशन गोइंग, ये भी नहीं होगा, आंसर हमारा हो गया A. The modern era statistics data provides useful advantage to the players at competent level. तो प्रोवाइड्स यूजफुल एडवांटेज के लिए क्या है भाई, प्लेड बाय ईयर मतलब समथिंग डन विदाउट प्लानिंग, कुछ ऐसा जो डन विदाउट प्लानिंग, बिना प्लानिंग के ही आपने किया है। अब जो विदाउट प्लानिंग के होता है वो क्या होता है, इम्प्रोवाइज्ड होता है, है ना, और एक्सटेम्पर होता है, ठीक है, और इम्प्रॉम्प्टू होता है जो बिना प्लानिंग के होता है। पुट समथिंग ऑन आइस मतलब टू डिले और पोस्टपोन, टू डिले और पोस्टपोन। पोस्टपोन के लिए अपने पास फ्रेजल वर्ब है पुट ऑफ। तो पुट समथिंग ऑन आइस, पहले क्या करते थे, जब इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था तो जो सी फूड है वो जल्दी ख़राब हो जाता है, उसको, उसको प्रिजर्व करने के लिए ताकि वो डीके ना हो, पेरिश ना हो, उसके लिए उसको बर्फ़ पर रखते थे, तो डिले करते थे उसको, ठीक है। हम एक गल-, गर्म कोल्ड ड्रिंक लाते हैं, हमें ठंडा पीना होता है तो हम उसको पोस्टपोन करते हैं कि थोड़ी देर फ्रिज में रख दो फिर पियेंगे। तो to put something on ice. और थिन आइस आएगा तो डिफिकल्टी में होना। ग्रिस्ट टू द मिल, जिसका मतलब होता है only useful, useful and helpful. ये देखो आया कहाँ से है, मिल, चक्की होती है ना अनाज को पीसने की, ठीक है, ग्रेन, ग्रेन को पीसने के लिए जो मिल होती है, तो उसमें जो ग्रिस्ट होता है ना, ग्रिस्ट, ये वो वाला पार्ट होता है जिसका आटा बनता है। तो मिल तक, भाई फील्ड से मिल तक कौन सी चीज़ गई, सारा भूसा वूसा तो वहीं रह गया, और इम्पॉर्टेंट और यूजफुल चीज़ जिससे आटा बनना था वो मिल तक पहुँच गया, जिससे आटा बन गया। तो only useful and helpful information, तो प्रोवाइड यूजफुल एडवांटेज आंसर हो गया ना C. Cost and arm and leg expensive हो गया, कितनी बार आएगा, याद हो गया होगा, एक्सपेंसिव है और एक्सटॉर्शनेट है, एक्सॉर्बिटेंट है महँगे के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, do you believe that you have a possibility of getting the job, तो शूट द ब्रीज होता है गॉसिप वगैरह करना, गपशप मारना, गॉसिप हो गया या कैजुअल कन्वर्सेशन, गपशप करना, ठीक है। देखो स्नो जॉब होता है जिसमें आप एफर्ट डालते हो, एफर्ट करते हो, एफर्ट टू डिसीव और परसुएड समवन, ठीक है, बाय क्या करके, बाय इनसिंसियर टॉक्स, ठीक है, किसी को, अ, धोखा देना, किसी को किसी गलत चीज के लिए मना लेना is a snow job. Spill the beans to reveal the secret, जिसके लिए आपके पास होता है a cat out of the bag. किसी इंफॉर्मेशन को जो कि सीक्रेट रखनी थी उसे उजागर कर दिया, ठीक है, रिवील कर दिया। यहाँ तो आपके, अ, बिहेवियर की वजह से, बहुत ज़्यादा बोलने की वजह से या क्लमजीनेस की वजह से कोई इंफॉर्मेशन बाहर आ गई। और स्टैंड अ चांस, ये हो गया स्टैंड अ चांस मतलब हैव अ पॉसिबिलिटी। नेक्स्ट देखो, at some point in the past there were rows of temporary shops. भाई बहुत पहले रोज ऑफ टेम्पररी शॉप्स हुआ करती थी जो कि बहुत सारे कुकिंग यूटेंसिल्स डिस्प्ले करती थी। तो in the past few years की बात हो रही है यहाँ तो, जबकि ये क्या कह रहा है पास्ट में किसी टाइम पर, अब बिफोर नाउ भी नहीं है, वंस अपॉन अ टाइम भी नहीं है, आप बहुत पुराने समय की बात कर रहे हैं। तो लॉन्ग एगो, ठीक है। स्टीयर क्लियर ऑफ बताया था आपको, स्टीयरिंग से रिलेटेड, शिप से रिलेटेड था, तो उनको उनका जो कैप्टन था वो ये कहता था स्टीयर क्लियर ऑफ, मतलब क्लियर रखना स्टीयर, जब घुमाओगे टर्न लोगे तो ऐसा नहीं कि दूसरे शिप से टकरा जाओ, है ना। तो अवॉइड द डेंजरस सिचुएशन, इसका मतलब क्या हो गया भाई, इसका मतलब हो गया आपका स्टे अवे फ्रॉम, दूर रहना, स्टे अवे फ्रॉम, ताकि you can avoid a dangerous situation. तो lose temper and react furiously to someone, किसी से वाइल्डली और वायलेंटली बात करना, अपना आपा खो देना नहीं। अवॉइड समवन और समथिंग, ये रहा avoid, because it is dangerous for you. Yes, be kind and empathetic to someone. Empathetic हो तो आप सिंपैथेटिक हो, कैसे कैसे हो भाई, सिंपैथेटिक हो। बहुत अच्छा तरीका है IDIOMS के थ्रू आप VOCAB को रिवाइज कर सकते हो। और कैसे हो, कंपैशनेट हो और कंसीडरेट हो, बिनाइन हो, काइंड हो, ये सब हो जाएँगे। Show someone how to do a job actively, ऐसे बताना है क्या किसी को? नहीं, आंसर हो गया B. He ate the whole bunch of grapes under the nose of, uh, all of us. कहते हैं ना, वो हमारी नाक के नीचे से हमारी बेटी को उठा के ले गया, हमारी नाक के नीचे से वो चीजें चुरा के ले गया। तो मतलब in full view of somebody, सब देख रहे थे, सब वहीं थे, मौजूद थे, फिर भी चोरी हो गई। सीक्रेटली नहीं किया उसने ये काम, ठीक है, शेयरिंग की भी बात नहीं हो रही, और आफ्टर मच परसुएशन, बहुत ज्यादा मनाने के बाद भी नहीं। You wanted to speak but you controlled yourself and became patient. आप बोलना चाहते थे बट आपने कंट्रोल किया और आप पेशेंट बने रहे, धैर्य रखा आपने। मतलब व्हाट यू हैव डन, आपने क्या किया, आपने पिन ड्रॉप साइलेंस रखी क्या, आप एक्सट्रीमली क्वाइट थे क्या? क्वाइट की स्पेलिंग देख लेना, क्योंकि ये वाला जो क्वाइट है इसका मतलब होता है बिल्कुल, क्विट का मतलब होता है टू लीव और अबेंडन, और ये है क्वाइट, ठीक है। और क्विल्ट होता है रजाई, ठीक है। ड्रैग्ड योर फीट, वही ऊँगते ऊँगते काम करना, मतलब क्या कर रहे हो भाई आप, अगर आप you are dragging your feet मतलब यू आर डिली डैली, क्या कर रहे हो, चीजें टाल रहे हो, और शिली शैली प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हो, वो सारे वर्ड्स याद करो। यो आप क्या कर रहे हो, डिदर कर रहे हो, स्विदर कर रहे हो, प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हो, चीज़ों को टाल रहे हो, लेजरली काम कर रहे हो, लैंग्यूरसली काम कर रहे हो। हर्क्यूलियन टास्क क्या होता है, बहुत ही डिफिकल्ट टास्क। और इजी टास्क क्या होता है, इजी टास्क होता है के-, केक वॉक और पीस ऑफ केक, ठीक है। और होल्ड योर हॉर्सेस, फिर वही पॉज होना। तो आपने क्या किया, यू वांटेड टू स्पीक, बोलना चाहते थे, बट यू कंट्रोल। अब कंट्रोल मतलब यू वर नॉट ईगर, आपने you, you were not impulsive, आप इम्पल्सिव नहीं थे, ठीक है, मतलब आपने थोड़ा सा पेशेंस रखा, तो होल्ड योर हॉर्सेस। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। यहाँ तक के IDIOMS अच्छे से पढ़ लो। Best of luck, study hard, thank you so much, take care in the next class, thank you.